महात्मा गांधी जीदे राजन ते क्विचार लेके हाजिर है इस टॉपिक ते अल्रडी वीडियो है इंग्लिश चे भी है ते पंजाबी चे है फिर भी एक शॉट वीडियो दुबारा तो लेके आ रहा है ते जो कुछ भी इस वीडियो तो तनो समझ लगदा वो तो सी महात्मा गांधी जी फादर अफ दे नेशन राष्ट पिता एना उननों दृता गया से का सुबास चंदर बोस जी दुआरा उना दा पूरा ना महांदास करमचंद गांधी है ते महात्मा उननों क्यासी गुरुदेव रबिंदर ना टैगोर जी ने आओ इसनों पूरा स्क कुछ सबनाचे पढ़ते हैं चैप्टर नों ओमिका जनम 2 अक्तूबर 1889 पूर बंदर गुजरात वीच होया पिता जीदा ना करमचंद गांधी माता पुतली बाई विया 19 साल दी उमर विच कस्तुर्बा बाई नाल होया ते 1893 तो 1914 तक तक दकनी अफ्रिका विच रंग पे और 1909 ताली दा यूग जड़ा है गांधी यूगमन ने जन्दा है तीजनवरी उनिसवर ताली नू नत्तूराम गोड से रही तया किती गिये नदी असेसिनेशन किता गया सुबाश्चंदर बोश रही गांधी जीनू राजश्पिता दी अपादी देती गई और महात्मा दी अपादी देती गुरोदे बरविंद नाट है को गांधी जी राज़ती की विचारें उपर परभाव ता अर्मिक गरंत दा परभाव रहा जिस देविच गीता, गुरान बाइबल मुख है इस तो लावा जॉन रस्किन दी बुख की जड़ी है वो अर्थववस्तान संबंदित है उस दा परभाव रहा है हैंडी डेविड थूरो दी बुख दा परभाव रहा है टॉल स्ट्वाइ दे विचारादा दा दे बुख दा परभाव रहा ते गोपाल की रिष्ट गोखले उनना दे राजनतिक गुरू सा बाल गंगा तर दा दाजरा सा सिवल ना फर्मानी ऐसा योग आंदोलन रहा उस दा भी परभाव रहा और गांदी जी दे विचारा उनना दी माता पुतली बाईतों काफी परभावित सा ते इना व्यक्तिता व्यक्तेत्व तर दा दा परभाव रहा उनते Amandieri गांदी जी दे राजनतिक विचार हाँ सब्टपहला राज संबंध विचार गंदी जी राजनू जरूरि संस्ता नहीं मन देसन्ध और राज दे वर्तमान रूप दे विरुद्ध सन्ध और त्म्हीन यंत्र मन देसन्ध शक्तिता प्रय एक आखरी टीचा नहीं है एक साधन है जिस द्वारा व्यक्ति नो अपने जीवन दा सर्व पक्खी विकास करन्दे योग बनाया जा सकता है यसलिए राज संबंधी विचार उना दा डिफरेंट है थोड़ा जा और उसनों जरूरी संस्था नहीं मन दे अधर्श समाज गांधी जी दी दिश्टी विच वर्तमान राज शक्ती उत्ते अधारित है तो अजह राज नो समाप्त करके एक अधर्श समाज दिस्था अपना करना चौन दे हन जो अहिंसा उत्ते अधारित होएगा अहिंसा जिस विच व्यक्तिया नो वद तो वद सुतंता प्राप्त इस समाज विच पुलिस जान सेनिक शक्ति दी इननी जादा लोड नहीं हुएगी, क्योंकि इस विच वस्दे लोग समय शाशन अते समय संजम दी पालना करने। अदालता दी थांते पंचायद दे फैसे लागू होंगे। सत्या ग्रह सत्या ग्रह दा आर्थ है सच ते डटे रहना, जहां सच लई तपस्या करने। सत्या ग्रह करना। एक सच्चा सत्या ग्रह बुराई दा विरोध प्यार द्वारा करता है। गांदी जी दे विचार विच सत्यागरह दा पाव कस्टा नो सेन करके स्चाई दा प्रिगटावा करना है इस ए आत्मक हत्यार है जिस नाल बुरे दी आत्मा नू चंजो लेया जा सकता है सत्यागरह दी पालना कमजोर नहीं बहादर विक्ती ही कर सकता है यह से अगरावरे उन्हें अद्विचार है कि ऐसे योग अधे राजिन्तिक विचार विछ हन कि ऐसे योग हड़ तालतर ने बैकाट हिज्रत अदे बर्थ सत्यागरादियां दिदियां है अहिंसा इस शब्ददार्थ शक्ती दी वर्तों करके किसे नूँ मारना नहीं है पर गांदी जी ने आहिंसा शब्दार्त बहुत विशाल रोप विच लिया है उना अनुसार आहिंसा दापाव किसे नूँ भी विचार जाँ शब्दा जाँ कारजां दवारा किसे पर कारदा कोई नुकसान दुख नपोचोणा है गांधी जी दे विचारा हैं beginning दुज्यां बारे बुरा सोचना जा कठोर पाशन दिना भी हिन्सा है तरम ते राजनिति गांधी जी अनुसार राजनिति विचे तरम दा होना जरूरी है तरम रहित राजनिती दी कलपना भी नहीं कीती जा सकती है इत्थे एकल वर्नन योग है कि गांधी जी दा तरम किसे विशेश तरम दे सिधानता दी चार दिवारी विच सीमत नहीं सी सगो एक विश्व व्यापी तरम सी तरम दापा आवे हिंदू तरम जा से धान तव विश्वाष करना नहीं है तरम मतलब सच अहिंसा विश्वाष प्यार ए है उनना दा मतलब अगे उदेश अत्य साधन गांधी जी अनुसार चंगे उदेश ती पराबती ले चंगे साधन ड़ा दी वर्तों ही करनी चाहिए दिये गांदी जी ने साधना दी तुलना बीज नल कीती है उना दा पापसी जिस तरह दा बीज होएगा उस तरह दे फल प्राप्त होनगे जेकर साधन चंगे नहीं होनगे तो उदेश भी चंगा नहीं हो सकता चंगे उदेश दी प्राप्ती लेई साधना दी नैतिकता हुनी चाहिए दिया और बहुत जरूरी भी है लोकतंतर संबंदी विचार गांधी जी पूर्ण लोकतंतर वादिसन उना अनुसार लोकतंतर दी सफलता लेई लोकां विच सहन, शीलता, अनुसाशन, निमरता, बलिदान दी पावना होनी चाहिए दिया शक्तियां दा विकेंद्री करण होवे गांधी जी अनुसार गूट दा अधिकार देन लेई ना संपती अदे नाही रुत्बा मुख योगता होनी चाहिए दिया इस दा आधार किरत होना चाहिए दा महनत होनी चाहिए दिया अमानती पर नाली अमानती पर नाली दे सधान्त दी बड़ी सधारन व्यक्ष्या ए है कि अमीर विक्तिनू इस गल्दा अहसास करवाया जावे कि जेड़ा फालतु तन अते संपती उना कूल है उदू जे लुकादी महनत दा फाल है वादू तन समुचे समाज दी उना कूल अमानत है इस वादू तन नो समुचे समाज ली पलाई दे खर्चली करना चाहिए दा इस दे नालाल जिनने वी तन है प्रपरटी है ए आन वाले जनरेशन दा अमानत है तसी उना है पोग करिये ओदा जिननी की जरुरत है बागी अगले जनरेशन दे ली रखिए या मानत है ते इस दा आज दी विचार हून आजानने सत्या ग्रह दिया वी दियां गांदी जी अनुसार सत्या ग्रह दियां गांदी जी दा विचार सी के राज दी हून्द दा मुख मंतब लोक दी पलाई लई राज करना है इस मंतब कारण ही लोक राज दी आग्यादा पालं करते हैं जेकर राज अजहा करनून ब्राण लगपवे जो लोक का दे हित विचना हुए ता लोक का दे करता बंड़ा है कि वो अजह सरकार नों किसे प्रकार दा सहयोग ना दन इसनों केंदे मिल वरतन इसलही सहयोग आंदरन गांदी जी ने चलाया सी हरताल हरताल तो पाव है गांदी जी अनुसार हरताल है के रोस वजों सब कम बंद करते जान हरताल इच्छक अते अहिसक होनी चाहिए दी है किसे भी व्यक्तिनों हरताल भी शामिल होनी मजबूर नहीं किता जाना चाहिए दा है समाजिक बाइकार्ट गांदी जी दा विचार सी के जो व्यक्ति लोक मत दी निरादरी करते हन समाजिक बायकारदा पाप आप ए है कि अजही होग कान नाल किसे प्रकारदा समाजिक मेर्जोलग नात नहीं होना चाहिदा है 360 अपने इच्छा अनुसार अपने निवासतानों छड जाना है कांधी जीदा विचार सी के जो लोग अत्याचारी या न्यापूर्ण नितिया दे शकार हन अन्यापूर्ण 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 नितिया अन्यापूर्ण नितिया शकार हन अन्या प्रवर्त रखन दी विधी उस व्रेक्ती नूं ही अपनावनी चाहिए जो अजहा करन्दा आधी हुंदा है सारे नूं ही अपनावनी चाहिए दिये एसन गांधी जी दे विचार संखेप रूप छे जे इनना भी तुसी बच्चेव कर लें देओ ताम भी तोड़े 80% काट नमपर नहीं आणेगे उम्मीद है के छोटा शॉर्ट वीडियो तोनों पसंद आएगा दूसरे नाल शेर जरूर करना थांक यू तक कर बस्विश्च बबाइ